साथियो नमस्कार जैसा कि आपको पता होगा कि अभी जादस जादस कवी समेलन वेविनार के थुरू ऑनलाइन मोड में ही हो रहे हैं क्योंकि सोचल डिस्टेंसिंग का पालन करना बहुत महत पूर्ण है और कवी समेलन भी चल रहे हैं इस दोरान कल का कवी समेलन जो ऑनलाइन मोड में वेविनार के थुरू हुआ था वो हिंदी महासंग जैन के दोरा आज़ूत किया गया था और ये बड़ा भव कवी समेलन था और इसमें 20 से 25 कवियों ने भाग लिया था और 200 से 300 सुरूता मौजूद थे टेकनिकल कंस्टेंट्स के कारेंट इसमें सुरूताओं की उपस्तिती जादा नहीं हो पाती क्योंकि जादा लोग कनेक्ट नहीं हो पाते टेकनिकली तो मैं उसी कविता को जो कल के कवी समेलन में मैंने प्रस्तूत किया था मैं आपके समक्ष फिर अपने चैनल के मादम से प्रस्तूत कर रहा हूँ ताकि कोई इस्या चूता नर है तो आईए मैं इसका विताव को आपके समक्ष पुना प्रस्तूत कर रहा हूँ आसा आपको पसंद आएगा जिन्दगी की राहों पर कितने गड़वड जाले हैं इस तरफ अंधेरे हैं उस तरफ उजाले हैं इस कदर हैरानी क्यों इस कदर क्यों हंगामा इस कदर हैरानी क्यों इस कदर क्यों हंगामा ये जो मुसीबत है हमने ही तो पाले हैं जाने को वो कहते हैं दूर अपनी आखों से इधर उची पहाडी है हम से ही सिकवे क्यूं हम से सिकायत क्यूं आप अगर मासूम हैं हम भी भोले भाले हैं अप अगर मासूम हैं हम भी भोले भाले हैं राजनीती की बातें हम लोग क्या जाने हमारी कोई सुनता नहीं उनके मुँह पे ताले हैं हमारी कोई सुनता नहीं उनके मुह पर ताले है आग जिन्दगी में है आद में जुलसता है हमको डर कैसा सब रव के हवाले है एक बार की जिन्दगी आओ खुल के जीते हैं कल की खबर किसको हर पल के लाले है जिन्दगी की राहों पर कितने गड़वर जाले हैं इस तरफ अंधेरे हैं उस तरफ उजाले हैं उस तरफ उजाले हैं उस तरफ उजाले हैं उस तरफ उजाले हैं झाल झाल